आप वापस आये पैरिस्टर मुहंदास करमचन कादी से बिलकर वल्लब भाई ने अपने कुछ वर्सों से सीखे विदेशी व्यभार और संस्कार हमेशा के लिए त्याब दिये और अब वो अपने खेडा के किसानों को हक दिलानी के लिए बापू के साथ अनोलग में पूट पढ़े अब उनके पैरों में जूते नगी गाउं की भूलत है प्रिदे में भारत भूमी की शस्य शामला धाती मन में धेकान ही और मस्तिश्क में एक नए स्वतंत भारत का साथ अनोलग में पूछा तभी बार्डोली के मजबूर मज़ूर किसानों की यादना का समाचा उनके पास पहुचा तुरंट वल्लग भाई महां पहुचे और यूँ शुरू हुआ भारत का सबसे बड़ा और सखली किसान अनोलग बार्डोली वल्लग भाई में वल्लग भार्डोली के 87,000 किसानों को ऐसा अटल अडिल अचल मनुबल दिया कि अंग्रीजी सर्काम हिल गई और एक परस के पाँ उनका लगान माँ कर दिया गया अब तो पूरे देश में लोग वल्लग भाई के नाम के तस्रिद आने लगे से महत्मा गान्धी ने कहा अब वल्लग भाई मेरे शिष्टे या साथी नहीं है सारे देश के सर्दार फे और देश को पिल गया एक अमुखा असर्दार सर्काम सर्दार पटेवी के नाम और देश बत्ती से अंग्रेज दर कर तांपने लगे 1930 के नमत सत्यांटर और दर्दी पूच में वो बापू से भी पहले धिरफ़तार किये गए 1932 में फिर उन्हें बापू के साथ भी जेल में दो सालों के लिए दांपिया गया मगर आजाली के दीवानों को स्वतंत्रका के परवानों को कौन गिरफ़तार कर पा रहा है जेल से छूपते ही सर्दार को कंग्रेस के मेरे राष्ट्रिय अंद्रक्षपत पर चुना है और उनकी सरपरस्ती में राष्ट्रबादी भाकियों ने तमाव प्रिटिश तुलों में जीन हासिल कर वहां अपनी स्थानिक सर्कारी बनाएं किन्तो सर्दार का सपना के वर सर्दार बनाना है पर उनका सपन दोखा एक ऐसे नए भारत का जहां हर रंग, हर रूप, हर साथ, मजब तब्दे का इंदुस्तानी एक साथ मिलकर एक ऐसा नया भारत बना सके जहां पूर्स वराजे के साह, सारी साथ को वरीवी अशिक्षा छुआचुछ से भी आजादी मिल जाए इसकी पहली रंगी ती भारत को अंग्यजों की गुलाविं से आजादी ताके भारत के लोगों की अपनी सरकार सब के साथ और सब के विकास के लिए काम कर सके बाभू की अग्वाई में अब देश ने अंग्रेजों को अंतिंचे कामी देदी करेंगे या मलेंगे अंग्रेजों भारत छोड़ो बस पिर क्या था संधुश की रंभेवी बजी तीन सालों के लिए सर्दार पड़े खोड़ी सत्य रगी मिकाउं के साथ जेल में ठूस किया गए दू सालों के पाद अंग्रेजों को बाभू के सभी शिशे और साथिन को छोड़ना पर आए वन्ते मादर आए वन्ते मादर आए वन्ते मादर वन्ते मादर श्टम्टा के सभी खोड़ी सिश्चो को बाए प्रद्टर्ट पर पर कई एक नए जिम्मिदारी थी आने बाई आजादी की तग्यारी और एक नए भारत के लिए नही लोग तांफिक सम्ड़दान की संदशा जैसं के साथी तुमे खुद कहा था सर्दार ने इप छेली खावड़ी लेकर एक नए भारत को उपेड़ा है स्वाहिंता तो प्राम्ट हुई लेकिन खन्विक भारत में की उठते विभाजन बादी अन्दखार को अभी तूड करना था जब देश के खिंखन हुने का भयोपन हुने लगा तो सतार में मिर्भयोगर खुद अपनी केमर सतार और साथों को भी चुनावकी देदा ली और जबनी कश्मीन को बचाने के लिए साइद देश का आकाश वामियानों से ख़ड़ गया और फिर हैदराबाद और जुनागर के भारत में बिलई करन को पकिस्तान से चुनावती थी सतार चाहते के कि देश की पीट इंच दखती अब और विभाजित नहीं पुन चाहिए नए भारत को इपकरनी के ये संचा पुछा कर मना कर पांच सो पैसर खियासतों को सदार्या की सुच गूल सबाशे का संबल से एक नए सब्ज भारत का अभूंद अंग बना दिया हमारी दियास में अखर्ण भारत के पुछात का ये एक महान दम अभ्यार है जैसा उने स्वैंद का आख्राव हमें नए धागों को पुराने ताने बाने में ऐसी पुरूना है कि एक दूसरे भी गुश जाने और बैदरी मुनामट वाला एक नया भारत उभारत कर सामने आसके अंततहर अपने वज्ज जड़ संकल्प से एक नया विराद विशाद इल्क भारत पुश्रेश भारत बना कर दिखाई दिया सतार में संसार के सबसे बड़े ब्रजातंत के शिल्पी को प्रणाम करने के लिए देश ने बनाया है ये समध समारक स्वाधीन भारत को समध भारत में बदलने वाले सतार पटे को समध प्रिरनाती ही है प्रणाम भी श्री दरिंद भोडी के पित्रत में बनी विश्व की इस उशाद का गदिमा के सामने आकर सानु प्रिया जैसे स्वैम की नगमस्तर हो जाती है प्रिया जाती है झाल